नमस्कार आप देख रहे हैं जियो भीनिउज तो मेरा नाम राहुल सावर कर नहीं राहुल गांधी है सही बात बोलने के लिए माफी नहीं मांगूंगा जिहां दिल्ली के रामलीला मैदान पर सनीवार को कॉंग्रिस ने मोधी सरकार के खिलाफ भारत बचाव रैली की इसमें राहुल गांदी काफी तल्ख नजराए उन्होंने कहा कि ये देश पीछे नहीं हटता मुझे कहते हैं कि सही बात बोलने के लिए माफी मांगू भायू बहनो मेरा नाम राहुल सावर कर नहीं राहुल गांदी है मैं सच्चाई के लिए कभी माफी नहीं मांगूंगा और नहीं कोई कॉंग्रिस वाला ही माफी मांगेगा माफी नरेंद्र मोदी को देश मांगनी चाहिए उनके असिस्टेंट अमित साह को माफी मांगनी है राहुल गाधी ने जहारखंड के गोंडा में गुरुवार को रेपिन इंडिया वाला बयान दिया था भाजपा का कहना है कि वे इस पर माफी मांगे अमित साह ने कहा हम नागरिक्ता संसुदन विधयक लाए तो कॉंग्रेस के पेट में दर्ध हो गया जिहां भाजपा के राष्टिय प्रवक्ता अमित साह ने सनिवार को जहारखंड के गिरीडी हमें चुनावी जनसभा को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कहा कि मुख्यमंतरी बनने के लिए हेमंत सोरेन जिनकी गोदी में बैठे हैं उसी कॉंग्रेस ने अलग जहरखंड राज्य के आंदोलन कारियों पर गोलिया चलाई थी साह ने कहा कि सुप्रिम कोट में राम जनम भूमे पर फैसला हो गया है कॉंग्रेस ने वर्सों तक इस मसले को लटका कर रखा था अब अयोध्या में आसमान को चूने वाला भव्य रामंदिर जल्द बनने वाला है उन्होंने यह भी कहा कि नागरिकता संसुधन विधयक प आम आदमी पार्टी राजनितिक रण नितिकार प्रशांत की सोर की मदद लेगी मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल ने सनिवार को इसका एलान किया आम आदमी पार्टी 2015 के चुनाओं में सत्तर में से सड़सट स्ट्य जीती थी आपको बता दें की प्रशांत की सोर सफल चुनावी रण इतिकार के तोर पर जाने जाते हैं उनकी संस्था इंडियन पैक जिसको संचेप में आईपेक के नाम से जना जाता है उसने 2014 में परधानमंतरी नरिंद्र मोदी 2015 में नितिश कुमार 2017 में पंजाब चुनाओं और 2019 में आंदर प्रदेश में जगन मोहन रेड परियों का नस्ट होना मुमकिन है जिहां दिल्ली के रामलीला मैदान में सनिवार को कॉंग्रिस ने मोदी सरकार के खिलाफ भारत बचाओ रैली की इसमें कॉंग्रिस की अंतरीम अध्यक्च सुनिया गांधी राहुल गांधी प्रियंका गांधी वाडरा और डॉक्टर मनम प्रियंका गांधी ने भाजपा के मोदी है तो मुमकिन है वाले नारे पर तंजगसा उन्होंने कहा कि भाजपा है तो देश में बेरोजगारी महंगा प्याज और चार करोड नोकरियों का नश्ट होना मुमकिन है असदुदी नोईसी ने नागरिक्ता संसोधन कानून के खिलाफ खट-कटाया सुप्रिम कोट का दरवाजा जिहां नागरिक्ता संसोधन विधियक को संसत से मंजूरी मिलने और कानून बन जाने का देश की कई हिस्सों में विरोध परदर्शन हो रहा है नागरिक्ता संसोधन कानून के खिलाफ विपक्षी पार्टियों से लेकर यूनिवर्सिटियों के स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसी बीच औल इंडिया मजलिस से इतिहादुल मुस्लिमीन के मुखिया और हैदराबाद से सांसद असदुदीन ओवैसी ने नाग को बता दें कि संसद में भी ओवैसी ने इस कानून का विरोध किया था और बिल की कौपी भी फार दी थी मालदीव ने कहा सताय अलप संको के लिए भारत महफूज नागरिक्ता कानून उनका आंतरिक मसला जिहां मालदीव की मौजूदा सरकार में सरवच नेता और पुर्वराष्टपती मुहम्मद नसीद ने कहा कि नागरिक्ता संसुधन कानून पूरी तरह से भारत का आंतरिक मसला है नसीद लोकसभा अध्यक्ष ओम्बेडला और रजसभा के सबापती वैंकईया नाइडो के नियोते पर भारत आ हैं नसीद ने सुकुरवार को कहा कि भारत दूसरे देशों के सताय हुए अलपसिंकों के लिए सबसे सुरक्षित तस्थान है उन्होंने अपना ही उदा झाल